बॉट बॉर्णिंग इस्टूडेंट्स देखें आज हम लेकर आए हैं क्लास सेकंड के लिए इंग्लिश ग्रामर चप्टर टू अल्फाबेटिकल ओर्डर देखें बच्चों अभी तक हम क्या पढ़ चुके हैं इसमें फर्स चप्टर में लेटर्स, अल्फाबेट्स, क्याप्टर लेटर कैसे लिखे जाते हैं उनके बारे में और एक लेटर वाले वर्ड, दो लेटर वाले वर्ड, प्री लेटर वाले वर्ड, फोर लेटर वाले वर्ड ये हम पढ़ चुके हैं इसके साथ साथ हमने स्पेलिंग के बारे में भी पढ़ा था कि सही तरीके से स्पेलिंग कैसे लिखी जाती है, लेटर्स को कैसे सैट किया जाता है ताकि सही स्पेलिंग बन सके इसमें हम पढ़ेंगे Alphabetical order Words को Alphabetical order में कैसे set किया जाता है यह हम पढ़ेंगे दिखे The words begin with the letter A come first Then the words begin with letter B and so on Such a particular order of words is called Alphabetical order सच से पहले A से शुरू होने वाले word आते हैं उसके बाद B से शुरू होने वाले फिर C से शुरू होने वाले फिर D से शुरू होने वाले और S एपल आगे हम बढ़ते चले जायेंगे तो सबसे last में कुन साइगा Z से शुरू होने वाला word आएगा और यह जो order होता है यह зем हमारा यह Alphabetical order कहलाता है देखे जैसे एपल एशे शुरू होता है तो यह पहले आया है फिर बॉय जो है वो फिर बॉय जो है वो बीशे शुरू होता है तो यह बाद में आया है फिर क्लास सी शुरू होता है तो यह बॉय के बाद आया है डॉब बीशे शुरू होता है तो ये class के बाद आया इसी तरीके से दीरे-दीरे आगे चलेंगे हम तो जो जैबरा है वो सबसे last में आएगा क्योंकि जैड जो है ABCD में सबसे आखिर में आता है तो जैड से शुरू होने वाला शब्द भी सबसे आखिर में आएगा सबसे last में आएगा यहां पर कुछ exercise में कुछ letters दे रखें कुछ words दे रखें उनको आपको alphabetical order में करना है देखिए जैसे S, V, R, W, T, U यह अलग-अलग six letters दे रखें आपको क्या करना है इनको आपको क्या करना है इनको alphabetical order में लिखना है तो सबसे पहले देखिए इनमें अगर हम देखें तो R पहले आता है उसके बाद S, T, U, V, W इसी तरीके से आपको इसमें करना है O, F, J, B, L, G इसी तरीके से आपको बाकी की exercise भी करनी है नेक्स देखिए आता है हमारा jumble word इसमें chapter 3 आता है jumble word jumble word क्या होते हैं कुछ ऐसे letters होते हैं जो आपस में गुते हुए होते हैं या उल्जे हुए होते हैं उनको हम jumble word कहते हैं when the letters are put is improper order यानि सही कम में अगर वो नहीं दिये हुए हो तो यह क्या कहलाते हैं jumble word कहलाते हैं उनसे बने हुए word क्या होते हैं? jumble word उनका कोई sense नहीं निकलता है वो कोई भी sense नहीं देते हैं तो यहाँ पर देखिए कुछ प्लेज दीज लेटर्स इन देर करेक्ट ओर्डर तो फॉर में नेम दा पिक्चर विल हल्प यू यहाँ पर आपको सही तरीपे से इन लेटर्स को अरेंज करना है और इन पिक्चर को हैल्प लेकरके आप इनको अरेंज कर सकते हैं जैसे फर्स इसमें देखे टेलर है तो आपको क्या लिखना है इसमें टेलर इसी तरीगे से से इसमें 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 भी सेट करना है जैसे ये न, ए, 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 लेकिन ये है क्या फैन तो हम क्या लिखेंगे ए, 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 इस तरीए जी तरीड़े है बैट, कैट, एम, सं, टाइगर, आवल, एड, होर्स इस तरीगे से हम इनको सेट करेंगे और देखें थर्ड देखिए, read the letters given below and look at the pictures, join the letters to form a appropriate word for each picture यहाँ पर आपको कुछ letters दे रखें, कुछ pictures दे रखें देखिए, जैसे यह men है, तो हमने इसमें से M उठाया, A उठाया और N उठाया और हमने क्या बना दिया, men इसी तरीके से यह चूहा है, देखिए, read है, तो हमने क्या उठाया इसमें से, R उठाया, A उठाया और T उठाया इसी तरीके से आपको यह apple, god, fish, boy, girl, car और crow के लिए आपको बनाना है और यह learn भी करने में, okay, thank you